यह है मुंबई का बोरिवली स्टेशन यहां से बहुत सारी स्टीज को ट्रेन जाती है जैसे की सूरत, बढ़ोदा, गुजरात, MP, राजस्तान, जैपूर, डेहली, पंजाब, नौर्थ, यूपी की नौर्थ की बहुत सारी ट्रेने यहां पे हॉल्ड करती हैं सेम ट्रेंड आते टैम भी यहीं पेर शुकती है जाते टाम ज्यादा ट्रेने यहां पे छहिए नम म्मर प्लेटफॉर्म पे या फिर आठ और 9 के बीच में रुकती हैं और आने वाली ट्रेन सात या आठ और 9 के बीच में रुकती है यहाँ पर जगए जगए पर एक्सिलेटर और लिफ्ट की सुविधा है अगर ज़्यादा सामान भी है तो आप लिफ्ट से उपर नीचे ले जा सकते हैं यहाँ पर उतरने के बाद अगर आपको लोकल स्लो ट्रेन चाहिए वो भी आसानी से मिल जाती है यहाँ पर बहुत भीट रहती है आने जाने वाले लोगों की अभी सुवे के टाइम पर थोड़ा खाली है अगर आपको उतरने के बाद टेक्सी या ओटो की जरुवत है तो आपको पूर्वली इस्ट में सब मिल जाएगा कहीं पे भी जाने के लिए इस्ट से ही होके जाना रहता है क्योंकि इस्ट हाइवे के बहुत नजदिक है अगर आपको ट्रेन पकड़नी है तो उपरी ब्रीज पे आप वेट करें और आपको पता चल जाएगा कि आपकी ट्रेन जो है कौन से प्लेटफॉर्म में आने वाली है उपर इंडिकेटर में एक के बाद एक ट्रेन वक्ति है तो वह हिसाब से आप कोई प्लेटफॉर्म प अगर आप थोड़ा अच्छा वाला देख रहे हैं तो बोरवेली इस्ट में थोड़ा सा बाहार निकलेंगे तो वहां पे करके आपको साफ सुप्रा वास्रूम भी मिल जाएगा अगर यसे दो-तिन जगे से आपको भार निकलने का रस्ता है जैसे ही भार निकलते तो सामने ही बस्टॉप है और आपको लोकल कहीं बोरवेली में ही जाना है तो आपको आटो करने की कोई जरूबत नहीं है आप सीधा सामने ही एसी वाली बस लगती है जिसका किराया और खाली बसे मिलती हैं आप उसमें आराम से जा सकते हैं अगर आप आटो ले रहे हैं तो मीटर से जाएगा फिर भी आपको पूछना पड़ेगा कि कितना तक हो जाएगा अगर आपको यहां से थाना साइट को जाना है तो उसके लिए भी बहुत अच्छी सी एसी वाली बसे हैं जिनका किराया भी 60 से 70 रुपीज की बीच में पर परसन पड़ेगा या तो आपको यहां से शेयरिंग टैक्सी भी मिल जाएगी थाना जाने के लिए आटो भी शेयरिंग मिल जाएगा हाँ तो कुछ ऐसा है बोरी वेली रेलवे स्टेशन के बाहर यह जो रेड बस लगी है यह इसका ही पिराया सिर्फ 6 रुपीज है अगर आपको कोई भी टिकेट लेनी है गाउं जाने की या लोकल की तो यहां पे टिकेट काउंटर है यहां से आप टिकेट आसाने से ले सकते हैं और उपर इंडिकेटर में सब क्रेंज का स्टीडूल लगा रहता है और इसके सामने ही आपको वेटिंग रूम भी मिल जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए थैंक यू